अमेरिका की एक बड़ी खबर के अनुसार यहाँ के टेक्सास के डलास शहर में चल रहे एयर शो के दौरान बीते शनिवार को दो हवाई जहाज आपस में टकरा गए हैं। जानकारी के अनुसार ये दोनों जहाज द्वितीय विश्व युद्ध में भाग भी ले चुके हैं। घटना बाबत फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने बताया कि दुर्घटना में क्रैश हुए द्वितीय विश्व युद्ध के विमानों में से एक बोइंग बी सत्रह फ्लाइंग फोर्ट्रेस और एक Bell P sixty three King Cobra था। इस हादसे में भी फिलहाल जांच शुरू हो गई है। मामले पर फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन ने media को जानकारी देते हुए बताया कि घटना स्थानीय समय अनुसार दोपहर लगभग एक बजकर बीस मिनट पर हुई है। इन दोनों विमानों में कुल छह लोग मौजूद थे। हालांकि अभी यह नहीं बताया गया है कि विमान में मौजूद लोगों की स्थिति कैसी है, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि उनकी मृत्यु हो चुकी है। इस भयावह घटना के समय हजारों लोग इस एयर शो को देख रहे थे, लेकिन इस शानदार शो के हादसे में तब्दील होते ही लोग वहां से भागने लगे। लोगों ने यह भी बताया कि घटना के बाद धुएं का भारी गुबार उठा था। फिलहाल इस घटना का वीडियो social media पर वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि एयर शो के दौरान एक प्लेन बहुत तेजी से आता है और फिर वह दूसरे प्लेन से टकरा जाता है। इसके बाद यह दोनों प्लेन के कुछ टुकड़े हवा में गिरते हुए दिखाई देते हैं। जैसे ही प्लेन जमीन पर गिरते हैं, तुरंत ही एक भयानक विस्फोट होता है और सब तरफ धुएं का गुबार दिखाई देता है। आज के करीब तीन साल पहले बीते अक्टूबर 2019 में भी अमेरिका में एक ऐसी घटना हुई थी। तब इसमें द्वितीय विश्व युद्ध के समय एक विमान जिसमें तेरह लोग सवार थे, टेक ऑफ करते समय यांत्रिक गड़बड़ी का सामना करने के बाद हार्टफोर्ड हवाई अड्डे पर दुर्घटनाग्रस्त होकर बुरी तरह से जल गया था, जिसमें से सात लोगों की मौत हो गई थी। इस वीडियो को देखकर आपको क्या लगता है, आप comment में ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।